कंटिन्यू सीरीज़ में हम लोग आज ECM को ओपन कैसे करते हैं वो मैं आपको टिप एंड ट्रिक्स बताऊंगा। उसके लिए जनरली हमें कुछ नहीं चाहिएगा, दो स्क्रू ड्राइवर चाहिए, एक आपको साथ में हेल्पर रखना है, इसको क्या है ना स्ट्रांगली पकड़ के रख सके उसके लिए। और एक छोटा मोटा अगर आपके पास हैमर है तो भी चलेगा, इट्स मीन्स एक हथौड़ा चाहिएगा आपको, ठीक है ना। तो राइट नाउ मैं अभी तो आपको जो स्विफ्ट में और टाटा जो ओल्ड मॉडल मांझा वगैरह उनमें लगता है ये मैग्नेट मरील का ECM है, ठीक है ना। इसको कैसे ओपन करते हैं तो लोग काफ़ी गलती करते हैं कि इसको ओपन करते टाइम इसका ऊपर वाला कपलर बोर्ड से उखाड़ देते हैं। ये कॉमन होता है नए लोगों के साथ में। तो मैं आपको पहले बता देता हूँ इसका बेसिक कि इसको कैसे ओपन करना है, और बाहर से ही बता देता हूँ कि ये अंदर से होता कैसा है। फ़िलहाल मैंने पीछे के स्क्रू ड्राइवर रिमूव कर रखे हैं कि मैं आपको वीडियो के शॉर्ट वीडियो में मैं आपको सारा सब कुछ समझा समझा लूँ। और अगेन देन मैं आपको कुमिंस के बारे में भी समझाने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो फ़िलहाल आप देख लीजिए कि इसको कैसे ओपन करते हैं और इसका इंटरनली होता क्या है जिसकी वजह से ये कपलर आगे से बोर्ड से उखड़ जाता है, ठीक है ना। होता यही पूरा इंसुलेट होता है अंदर से, जिसको हम लोग सिलिकॉन ट्यूब कहते हैं, जो इंजन में भी यूज़ होता है, उससे ये पूरी तरह से पैक्ड होता है कि अंदर वाटर डैमेज ना हो उसके लिए। तो ये पीछे से चारों तरफ से और कपलर साइड से ऊपर की तरफ से भी ये सील्ड होता है। तो लोग क्या गलती करते हैं ना, यहाँ से स्क्रू ड्राइवर डाल के ज़बरदस्ती से उखाड़ तो लेते हैं, बट यहाँ से इसको नहीं छुड़ा पाते हैं। ये कब छुड़ाना है और इसको यहाँ से कब निकालना है, ये मैं दोनों चीज़ें आपको पहले इसी वीडियो में कवर कर लेता हूँ। और ये बोर्ड के साथ में से क्यों उखड़ता है उसका रीज़न आपके सामने आ जाएगा। तो मैं फ़िलहाल इसे ओपन करने की कोशिश करता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। ये जो सिंग दे रखे हैं जहाँ पे हम लोग टेन नंबर टेन का बोल्ट जो हम लोग यूज़ करते हैं गाड़ी के अंदर, इसके और ऊपर वाली बॉडी के बीच में यहाँ पे हमें स्क्रू ड्राइवर डालना है। और एक बंदा साथ में और रहेगा तो एक साइड से ओपन होने के बाद में दूसरी साइड से प्रेस करना है। तो हल्का सा ही करना है, जैसे आपको लगे कि ये नीचे वाले सीट से थोड़ा सा निकल चुका है तब भी दूसरी साइड में आप जाएं, इस वाले साइड में। तो फिलहाल मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखो पहले नीचे से, ऐसा ना हो ऊपर से आप चालू करें, ठीक है। तो जितना हो सके कॉर्नर पे रखे टेबल के, जिससे आपको इजी वे में ये नीचे मूव कर पाएगा स्क्रू ड्राइवर, ठीक है ना। ये स्क्रू ड्राइवर पूरी तरह से ऐसे लेग करना चाहिए। तो ये देखिए आप, ये देखिए ये निकल रहा है, ठीक है ना, आपको पता भी नहीं लगा होगा। और वापस से इधर से ये देखिए, अब आप अगर ज़बरदस्ती करेंगे, ये देखिए मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। अब इससे इसके बाद में भी अगर आप ज़बरदस्ती करते हैं, ये देखो ये ये निकल चुका है, ठीक है ना। पुराना है ECM, इसकी वजह से क्या है ना, इसके अंदर का जो इंसुलेट है वो थोड़ा सा सूखा हुआ है तो जल्दी निकल गया, अदरवाइज बहुत मुश्किल से निकलता है, ठीक है ना। ये देखो ये ये अब ऊपर की तरफ से चिपका हुआ है, ठीक है। तो हम दूसरी तरफ से निकाल लेते हैं पहले।
ये देखिए, ये ये आवाज़ जो आई, ये इसके नीचे वाला सीट छूटने की है। ये देखिए, ठीक है ना। अभी ये नीचे वाला पूरी तरह से, ये देखिए, अपनी जगह छोड़ चुका है। अब आपको करना क्या है, ये ऊपर वाला छुड़ाना है, नहीं तो क्या होगा, ये कपलर टूट के बोर्ड के साथ में बाहर आ जाएगा। तो आपको स्क्रू ड्राइवर यहाँ डालना है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि ये ऊपर वाला कपलर थोड़ा सा ख़राब होता है कॉर्नर से, सो होगा। उसके लिए ना आप कुछ कर सकते हैं ना मैं कुछ कर सकता हूँ। अगर ये नहीं जाता है यहाँ पे पेचकस तो ज़बरदस्ती आप यहाँ इधर हाथ रखिए। मैंने कहा था ना, एक बंदा आपको सपोर्ट में चाहिएगा। यहाँ रख के आपको थोड़ा सा पेचकस को मारना है, ठीक है ना, जब तक अंदर ना जाए। ये देखिए, ये गया। ये इतना मुश्किल से खुलता है नया पीस। आप ऐसा मत समझना कि बहुत इजी खुलता है, लोग दिखाते हैं सिर्फ इंस्टीट्यूट में बोर्ड हाथ में देते हैं, लेकिन खोलना सीखना भी आना चाहिए आपको। ये हेल्पर इसीलिए लगता है कि एक बार आपको स्ट्रांगली ग्रिप चाहिएगी इसे हम खोलने के लिए, ठीक है ना। अब आप हाथ हटा लो बोली, फिर आपको इधर हाथ रखना है, ठीक है ना। इधर हाथ रख के ये देखो, ये पूरा का पूरा कवर बाहर, ये इस तरह से। अब ये कपलर क्यों टूटता है मैं आपको इसका रीज़न बता देता हूँ। देखिए अभी तक कंपनी का सील्ड है ये, ठीक है ना, ये हमने नहीं चिपका है, ये कंपनी का ही सील्ड है, क्यों ऐसा ही ECM आता है रिपेयरिंग के लिए हमारे पास, और आपके पास भी ऐसा ही आएगा फ्यूचर में, तो ये सील्ड रहता है। अब इसमें करना क्या है आपको, एट the, ये देखिए यहाँ पे दो स्क्रू होते हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। ये दो स्क्रू की वजह से ये कपलर टूट जाता है और बोर्ड साथ में उखाड़ देता है यहाँ से पूरा का पूरा। ये ब्रेक होने के बाद में रिपेयर नहीं होगा, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, ठीक है ना। ये यहाँ से अगर कपलर बोर्ड के साथ में बाहर निकल गया पूरा पूरा, ये रिपेयर नहीं होगा। अब आपको इसको बाहर निकालना है तो सिंपली आपको ये दो स्क्रू रिमूव करना है। रिमूव करने के आफ्टर देन ये पीछे से देखो ये निकला पड़ा है, ये देखिए आप, ये निकला पड़ा है, ठीक है ना। तो इजी वे में पूरा बोर्ड बाहर आ जाएगा। तो ऐसे ही मैं आपको दूसरे ECM दिखा देता हूँ कैसे ओपन करने हैं अपने को। ये, ये साइड में रखो, ठीक है ना। वैसे देखिए आज हम अभी कुमिंस पे काम कर रहे थे तो काफ़ी लोगों की डिमांड रहती है कि सर।